आज हम लोग को स्टार्ट करना है COORDINATION CHEMISTRY, जिसपे हम लोग बहुत अच्छे क्वेश्चंस का है ना एक अच्छा सेट डिस्कस करने वाले हैं। इसमें बहुत सारा क्वेश्चंस आपके पास आएगा। क्वेश्चन का सिलेक्शन इस तरह से किया गया है कि हर एक टॉपिक पे एक अच्छा सेट ऑफ क्वेश्चंस को है ना कलेक्ट किया जाए, ताकि उसका सारा का सारा कॉन्सेप्ट आपके सामने कवर हो। तो with the help of question हम लोग है ना आपके सामने हर एक छोटा छोटा कॉन्सेप्ट को है ना एक्सप्लेन करने का कोशिश करेंगे। बहुत कुछ आपको याद होना चाहिए, बहुत कुछ आप समझ के बैठे होंगे, कुछ कुछ नया भी आपके सामने आते रहेगा। लेकिन मेन है क्या कि आपको क्वेश्चन पे फोकस रहना है कि आखिर हम लोग COORDINATION CHEMISTRY या कॉम्प्लेक्स कंपाउंड्स भी आप इसको कहते हैं, उसको हम लोग है ना किस तरीके से हैंडल करते हैं, उसके क्वेश्चंस को हम लोग किस तरीके से सॉल्व करते हैं। मेन प्रॉब्लम इस पे फोकस होगा डिस्कस करना, ठीक है। तो देखो तुम्हारे पास <coughs> स्टार्ट करो, तुम्हारे पास क्वेश्चन नंबर वन में लिखा है ऐसा, given the molecular formula for some hexa coordinated complex, कुछ मॉलिक्यूलर फॉर्मूला आपके सामने लिखा हुआ है। If the number of NH3 molecule in A, B and C respectively are, A में जो हमारा A कॉम्प्लेक्स बनेगा उस A कॉम्प्लेक्स में NH3 का नंबर सिक्स होगा, इसका मतलब ये कुछ ऐसा बनेगा और तीन क्लोरीन बाहर रहेगा। जो हमारा B है उसमें लिखा हुआ है कि NH3 का मॉलिक्यूल है ना फाइव होगा, इसका मतलब कोबाल्ट NH3 फाइव, एक Cl अंदर, एक Cl अंदर, दो Cl बाहर और एक NH3 भी बाहर, और C के अंदर चार NH3 होगा, कोबाल्ट NH3 होल फोर, तो दो Cl बाहर होगा क्योंकि कोऑर्डिनेशन नंबर सिक्स तो सेटिस्फाई करना होगा ना, और दो NH3 बाहर। अब आपसे इसमें पूछा गया है, आपसे इसमें पूछा गया है कि primary valency A B C में बताइए, primary valency A B C में बताइए। देखिए प्राइमरी वैलेंसी जब आपसे कोई पूछे ना तो आप देखो कि आयोनाइज होने के बाद, आयोनाइजेशन, ठीक है ना, कितने आयंस आपके सामने देता है। Ionization gives number of ions, ionization आपके पास कितना नंबर ऑफ आयंस देता है। जो हमारे पास आयंस कहने का मतलब कॉम्प्लेक्स आयन नहीं, जो दूसरा आयन है जो आयोनाइजेबल लिगेंड बोलो, लिगेंड बोलो या प्राइमरी वैलेंसी, वो कितना है। The ionization number gives, ionization gives number of आयोनाइजेबल मॉलिक्यूल बोलो या ग्रुप बोलो। अब तुम गौर करो, जब तुम ए को आयोनाइज करोगे, ये वीडियो में थोड़ा, जब आप ए को आयोनाइज करेंगे ना, जब आप ए को आयोनाइज करेंगे तो वैसे केस में अगर आप ध्यान से देखिएगा तो आपके सामने तीन Cl माइनस निकल के सामने आएगा, ये पूरा का पूरा Cl माइनस आयोनाइज हो जाएगा, तो तीन Cl माइनस आएगा। इस केस में दो ही Cl माइनस आएगा और इस केस में केवल एक Cl माइनस आएगा, ठीक है। तो हमारे पास फर्स्ट केस में बोला जाए तो तीन Cl माइनस, अगले केस में दो Cl माइनस और लास्ट केस में एक Cl माइनस है जो आयोनाइज होगा। कुछ Cl ऐसा है जो आयोनाइज नहीं होगा, तो जो Cl आयोनाइज नहीं होगा, अगर वो प्राइमरी और सेकेंडरी वैलेंसी दोनों को सेटिस्फाई कर रहा है तो हम लोग उसको सेकेंडरी वैलेंसी की तरह मेन ट्रीट करते हैं। उस समय हम लोग उसको प्राइमरी वैलेंसी की तरह ट्रीट नहीं करते, सही है। अगर आपसे कोई बोले कि ए वाले ऑप्शन में, देखिए बहुत कुछ है सीखने के लिए, ठीक है, ए वाले ऑप्शन में प्राइमरी वैलेंसी कितना है, तो तीन का तीन Cl आयोनाइज हो जाएगा, तो प्राइमरी वैलेंसी थ्री है। बी के केस में टोटल है तो तीन Cl, लेकिन आयोनाइज तो केवल दो ही होगा ना, तो इसका प्राइमरी वैलेंसी दो है, जबकि एक Cl मेरा प्राइमरी और सेकेंडरी दोनों वैलेंसी की तरह ट्रीट हो रहा है, तो हम लोग आयोनाइज वाला नंबर ही यहां लेके चलेंगे, क्लियर है। और सी वाले के अंदर दो Cl ऐसा है जो प्राइमरी और सेकेंडरी वैलेंसी दोनों की तरह काम कर रहा है, ये दोनों, और एक Cl है जो केवल प्राइमरी वैलेंसी की तरह काम कर रहा है। तो अगर आपसे केवल प्राइमरी वैलेंसी ही पूछा है तो ऑब्वियसली इस केस में वन होगा, तो थ्री टू वन ये आंसर है। और अगर तीनों केस में ऑक्सीडेशन नंबर पूछ लेता तो, अगर तीनों केस में कोबाल्ट का ऑक्सीडेशन नंबर पूछ लेता तो यहां भी प्लस थ्री था, यहां भी प्लस थ्री था और यहां भी प्लस थ्री था कोबाल्ट का ऑक्सीडेशन नंबर, ठीक है। अच्छा, तीनों केस में अगर तुमसे सेकेंडरी वैलेंसी का नंबर पूछ लेता तो देन योर आंसर इज, उस समय सेकेंडरी वैलेंसी के लिए आपका आंसर होता ए के लिए सिक्स, बी के लिए भी सिक्स और सी के लिए भी सिक्स, तीनों का सेकेंडरी वैलेंसी सिक्स ही है क्योंकि छह कोऑर्डिनेशन बॉन्ड बन रहा है, ठीक है, कोऑर्डिनेट कोवेलेंट बॉन्ड। तो एक आंसर मतलब क्वेश्चन नंबर वन का आंसर बी है। आगे बढ़ो। How many ions obtained after dissociation of this complex? इस कॉम्प्लेक्स का जब आप आयोनाइजेशन करेंगे तो आपको मिलेगा चार आयन। एक खुद वो कोऑर्डिनेशन स्फीयर होगा जिसपे चार्ज होगा हम लोगों का प्लस थ्री और साथ में मिलेगा तीन Cl माइनस। तो अगर टोटल नंबर ऑफ आयंस देखोगे ना तो टोटल नंबर ऑफ आयंस आपके पास चार आयन है, तो इसका आयोनाइजेशन करेंगे तो हम लोग को चार आयन मिलेगा, ठीक है, फोर आयंस।
The primary and secondary valency of chromium in a complex ion di chloro dioxalato chromium three, chromium dichloro Cl two dioxalato oxalate ion है, याद होगा ये एक बाइडेंटेड लिगेंड है, एक एक लिगेंड जो है वो हम लोगों का दो दो बॉन्ड बनाता है। ऑक्सलेट का दो आयन लेना है और उसके बाद क्रोमियम पे थ्री चार्ज आना चाहिए, ठीक है, क्रोमियम पे थ्री चार्ज आना चाहिए। अब जरा हमको यहाँ देखना पड़ेगा कि यहाँ पे कितना हमको चार्ज ऊपर पुट करना है। यहाँ देखिए क्रोमियम का थ्री है, क्वेश्चन में मेंशन है क्रोमियम थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट में है, प्लस थ्री। अब यहाँ पे क्लोरीन का माइनस वन है, ऐसा दो क्लोरीन है। ऑक्सलेट का एक का चार्ज माइनस टू होता है and that two will be equals to जो भी उस पर पावर होगा, मान लो ये पावर वाई तो ये वाई, तो आपके पास आया थ्री और ये कितना minus, minus three is equals to Y. इसका मतलब ये है, इसका मतलब ये है कि यहाँ क्रोमियम है, दो क्लोरीन है, ऑक्सलेट दो है और इस पे चार्ज है माइनस थ्री। अच्छा, माइनस थ्री चार्ज का मतलब समझ रहे हो? माइनस थ्री चार्ज का मतलब है कि बाहर में कुछ आयन होगा, बाहर में कुछ आयन होगा, वो तीन आयन आयोनाइज हुआ होगा, वो तीन आयन आयोनाइज हुआ होगा। सो थ्री आयन्स आयोनाइज, ठीक है। तो अगर कोई तुमसे इसमें प्राइमरी वैलेंसी पूछे तो प्राइमरी वैलेंसी थ्री है और यहाँ पे छह कोऑर्डिनेट कोवलेंट बॉन्ड क्रोमियम का बना है। यहाँ जो क्रोमियम है वो छह कोऑर्डिनेट कोवलेंट बॉन्ड बनाया है, दो बॉन्ड बनाया है क्लोरीन के साथ और एक ऑक्सलेट के साथ दो बॉन्ड और फिर एक और ऑक्सलेट के साथ दो बॉन्ड, तो कुल मिला के क्रोमियम यहाँ पे छह बॉन्ड का फॉर्मेशन किया है। तो इसका प्राइमरी वैलेंसी थ्री है और सेकेंडरी वैलेंसी सिक्स है। प्राइमरी वैलेंसी थ्री है और ये सेकेंडरी वैलेंसी सिक्स है, तो थ्री एंड सिक्स, ठीक है, थ्री एंड सिक्स। बहुत बेहतरीन क्वेश्चन है और दिमाग रखना है, यही सब तो सीखना है, ठीक है, आराम से समझते चलो। One mole of the complex compound gives three moles of ion. One mole of the complex compound gives three moles of ions on dissolution in water. Water में जब डिसॉल्व होता है तो तीन मोल आयन देता है, three moles of ion. One mole of same complex react with two moles of AgNO3। चलो यहां से आइडिया आ गया। मान लीजिए आप इसका कोई कॉम्प्लेक्स बना के रखे, अभी उसका फॉर्मूला नहीं लिखते। जब हम इसका एक्वस सॉल्यूशन बनाते हैं तो उसमें तीन मोल आयंस बनता है, तीन मोल आयंस। और जब हम इसको रिएक्ट कराते हैं AgNO3 के साथ तो दो मोल AgCl बनता है, दो मोल AgCl बनता है। अच्छा, दो मोल AgCl इस बात का कंफर्मेशन है कि बाहर में दो ही क्लोरीन है। दो मोल AgCl इस बात का कंफर्मेशन है कि बाहर में दो ही क्लोरीन है। अब कोऑर्डिनेशन नंबर सिक्स सेटिस्फाई करने के लिए अंदर का फॉर्मूला होगा कोबाल्ट NH3 whole five और एक Cl अंदर, कोबाल्ट NH3 whole five और एक Cl अंदर, सही है ना। अब आप इसको जब आयोनाइज करेंगे, ये जो ऊपर वाला कंसेप्ट था, अगर आप इसको आयोनाइज करते हैं तो आयोनाइज करते हैं तो एक कॉम्प्लेक्स का चार्ज मिलेगा जिसके ऊपर आपको प्लस टू दिखाई देगा और साथ में दो Cl माइनस मिलेगा। तो कुल मिला के यहाँ पे तीन आयन भी बन गया और साथ में दो Cl जो है वो बाहर बाहर आयोनाइज होके Ag के साथ मिलके दो मोल AgCl भी बनाया। तो हमारा ये स्ट्रक्चर है जो मॉलिक्यूल का है, cobalt NH3 whole five Cl और साथ में Cl2 A structure, cobalt NH3 whole five Cl और साथ में Cl2 A structure exist करता है। ठीक है, समझना है, धीरे धीरे समझ समझ के आगे बढ़ना है, क्लियर है? आगे बढ़ो। लिखा है both cobalt three plus and platinum four plus have a coordination number of six, दोनों का कोऑर्डिनेशन नंबर सिक्स है, मतलब कोबाल्ट भी छह कोऑर्डिनेट कोवलेंट बॉन्ड बनाएगा और प्लैटिनम फोर भी छह कोऑर्डिनेट कोवलेंट बॉन्ड बनाएगा। Which of the following pair of complex will shows approximately same electrical conductance for their देखो देखो इलेक्ट्रिकल कंडक्टेंस इस बात पे डिपेंड करता है कि number of ions in solution कितना है। अगर आप बोल रहे हो कि इलेक्ट्रिकल कंडक्टेंस सेम चाहिए तो याद रखिएगा कि जो नंबर ऑफ आयंस, जो नंबर ऑफ आयंस बनेगा सॉल्यूशन के अंदर वो भी सेम बनना चाहिए। अगर नंबर ऑफ आयंस सॉल्यूशन के अंदर सेम है तो याद रखना इलेक्ट्रिकल कंडक्टेंस भी सेम होगा। अब आप इन सभी चीजों को ध्यान में रख के आपको हर जगह कॉम्प्लेक्स डिराइव करना पड़ेगा और उसका एक्वस सॉल्यूशन सोचना पड़ेगा। जैसे ए ऑप्शन में याद रखिएगा कोऑर्डिनेशन नंबर सिक्स है तो हम लोग क्या करेंगे ना, अमोनिया को पूरा कोऑर्डिनेशन नंबर में लेंगे अंदर, और अगर कुछ सीएल अंदर जरूरत है, अंदर कहने का मतलब स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर, जैसे छह को सेटिस्फाई करने के लिए हमको जितना अमोनिया, अमोनिया तो सारा हम लोग है ना स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर डाल देंगे एज ए लिगेंड। अगर कुछ क्लोरीन घटता है तो अंदर डालेंगे, नहीं तो स्क्वायर ब्रैकेट के बाहर रखेंगे। तो देखो कोबाल्ट वाले में पहला वाला ऑप्शन पे देखो, पहले तो तुम चार एन एच थ्री लिख दो, तो दो सी एल तो अभी भी अंदर लिखोगे ना, तो एक सी एल बाहर आएगा। और प्लैटिनम वाले के केस में एंड प्लैटिनम वाले के केस में क्या होगा, पीटी एन एच थ्री चार अंदर लिखोगे, ओहो एन एच थ्री चार अंदर लिखोगे, N H three N H three लिखना था यहां पर हमको, एन एच थ्री चार अंदर लिखोगे और कम से कम दो क्लोरीन भी अंदर लिखना पड़ेगा और दो सी एल टू बाहर आएगा क्योंकि इसमें चार क्लोरीन है। ध्यान से देखते चलना, ठीक है। अब देखो इसको जब तुम आयोनाइज करोगे, जब ये फर्स्ट वाले को आयोनाइज करोगे तो तुमको दो आयन मिलेगा, लेकिन ये सेकंड वाले को जब तुम आयोनाइज करोगे तो तुमको तीन आयन मिलेगा, एक कॉम्प्लेक्स मिलेगा और दो क्लोरीन मिलेगा, दो आयन और तीन आयन, इस तरह से मिलेगा। अब आप यही काम आप बी ऑप्शन पे करें, बी ऑप्शन पे देखिए, अभी देखिए ये दोनों का आयंस का नंबर अलग अलग है, तो अगर तुमसे बोला जाएगा कि सेम इलेक्ट्रिकल कंडक्टेंस, तो यहाँ थोड़ी ना होगा, यहाँ कौन है जो ज्यादा इलेक्ट्रिकल कंडक्टेंस शो करेगा, तो प्लैटिनम वाला compound more electrical conductance show करेगा, मोर। अब बी ऑप्शन में आओ, बी का काम करते हैं। कोबाल्ट, सबसे पहले तो तीन एन एच थ्री अंदर रखो, तो तुमको तीन सी एल भी रखना पड़ेगा अंदर, क्यों? क्योंकि कोऑर्डिनेशन नंबर सिक्स तो सेटिस्फाई करना है। अब कोई सी एल बाहर नहीं बचेगा। अब प्लैटिनम पे आ जाओ, प्लैटिनम में तुम पांच एन एच थ्री को अंदर रख सकते हो, पांच दिया हुआ है, तो एक ही क्लोरीन अंदर होगा और बाकी तुमको तीन क्लोरीन बाहर रखने का मौका है। तो इसमें कोई आयन तुमको सॉल्यूशन में नहीं मिलेगा कोबाल्ट वाले में, लेकिन प्लैटिनम वाले में तुमको चार आयन मिलेगा, प्लैटिनम वाले में तुमको चार आयन मिलेगा, सही है। अब सी ऑप्शन पे आ जाओ, कोबाल्ट छह का छह एन एच थ्री हमारा कोऑर्डिनेशन नंबर सेटिस्फाई कर रहा है और इस बार हम तीनों क्लोरीन बाहर लिखेंगे और प्लैटिनम वाले में हम लिखेंगे प्लैटिनम पांच एन एच थ्री अंदर लिखेंगे, एक सी एल भी अंदर लिखेंगे और तीन क्लोरीन बाहर लिखेंगे। अप्रोक्सीमेटली हमको दिख रहा है कि यहां भी तुमको सॉल्यूशन में जाने के बाद चार आयन मिलेगा और यहां भी तुमको सॉल्यूशन में जाने के बाद चार आयन मिलेगा, बिकॉज दोनों सॉल्यूशन के अंदर equal number of ion generate करता है, बिकॉज दोनों सॉल्यूशन के अंदर equal number of ions generate करता है। तो अगर equal number of ion generate कर रहा है तो वैसे केस में वैसे केस में इलेक्ट्रिकल कंडक्टेंस इनका सेम होगा।
same electrical conductance. तो इस तरीके से देखना होगा। एक प्रैक्टिस करने के लिए हम डी छोड़ रहे हैं, डी आप खुद से सोचिए। बताओ तो क्या डी के फर्स्ट केस में चार आयन और डी के सेकंड केस में केवल दो आयन मिलेगा? डी के कोबाल्ट वाले केस में तुमको चार आयन मिलेगा, अब आप सोचिएगा खुद से, और प्लैटिनम वाले में थ्री एन एस थ्री और थ्री सी एल अंदर, एक सी एल बाहर, तो केवल दो आयन मिलेगा। ठीक है, तो हम लोग को आयंस का नंबर चेक कर लेना और उसके बेसिस पे सोच लेना भाई क्या सही क्या गलत हो रहा है। क्लियर है? चलो आगे। क्वेश्चन नंबर सिक्स में बोला है the correct structure of ethylene diamine tetra acetic acid, EDTA जिसको आप कहते हैं, ethylene diamine tetra acetic acid, EDTA जिसको आप कहते हैं। तो ध्यान से देखिए, ये बी ऑप्शन है, ये रहा इथिलीन, ये रहा डाइएमाइन और ये रहा टेट्रा, एक मिनट एक मिनट एक minute, sorry sorry sorry, tetra acetic acid है ना, सॉरी बी नहीं होगा, सी होगा, ठीक है, सी होगा, एसिटिक एसिड लाना है, एसिटिक एसिड, तो C option is there. Okay, C option, ethylene diamine tetra acetic acid, acetic acid वाला ग्रुप चाहिए, टेट्रा एसिटिक एसिड। क्लियर है? चलो आगे बढ़ो। लिखा है इसमें among the following, among the properties, A reducing, B oxidizing and C complexing, the set of properties shown by Cn minus. अच्छा, Cn minus, Cn minus के पास एबिलिटी होता है कि ये खुद का ऑक्सीडेशन कर सके, सो ये काम करता है एक रिड्यूसिंग एजेंट की तरह, ये एक रिड्यूसिंग एजेंट है। और हम लोग ये भी जानते हैं कि Cn minus can act as ligand also, ये एक यूनिडेंटेड लिगेंड है। अगर ये यूनिडेंटेड लिगेंड है, ठीक है, तो ये कॉम्प्लेक्सिंग प्रॉपर्टी रखेगा, कहने का मतलब सी रखेगा, कॉम्प्लेक्सिंग प्रॉपर्टी। और अगर ये खुद का ऑक्सीडेशन करता है, दूसरे को रिड्यूस करता है, तो ये रिड्यूसिंग एजेंट की तरह भी काम करेगा, तो ए भी होगा, ए एंड सी, कौन सा ऑप्शन है? बी, बी वाला। तो हमारे पास देखो रिड्यूसिंग है तो ऑक्सीडाइजिंग थोड़ी ना, डिस्प्रोपोर्शनेशन तो शो करता नहीं। तो वैसे केस में हमारे पास जो सी एन माइनस है वो खुद का ऑक्सीडेशन करता है तो काम करेगा रिड्यूसिंग एजेंट की तरह, और वो लिगेंड की तरह भी काम करता है, लिगेंड्स की तरह भी काम करता है। और अगर वो लिगेंड की तरह काम करता है तो ऑब्वियसली उस केस में हम लोग कॉम्प्लेक्सिंग एजेंट की तरह भी उसको यूज करते हैं। आराम से समझते चलिएगा, ठीक है।
The coordination number of central metal atom in a complex is determined by. कोई भी पर्टिकुलर सेंट्रल मेटल एटम का कोऑर्डिनेशन नंबर आप कैसे डिसाइड करते हैं? आप यही डिसाइड करते हैं कि मान लीजिए ये मेरा मेटल है तो लिगेंड इसके साथ कितना सिग्मा कॉम्प्लेक्स के सिग्मा बॉन्ड का फॉर्मेशन किया, सही है। जितना भी sigma bonds, coordinate sigma bonds, coordinate covalent bonds ligand और मेटल के बीच बनता है वही उसका कोऑर्डिनेशन नंबर होता है, ठीक है। तो पहला ऑप्शन आपका लिखा हुआ है the number of ligands around a metal ion bonded by sigma bond, फिर आगे पाई बॉन्ड, सिग्मा पाई दोनों है ऐसा। तो A option is most appropriate. जो भी लिगेंड मौजूद है वो मेटल के साथ कितना कोऑर्डिनेट कोवलेंट बॉन्ड बनाता है, जो एक्चुअली ये सिग्मा बॉन्ड है, उसी के बेसिस पे हम लोग है ना कोऑर्डिनेशन नंबर डिसाइड करते हैं, कोऑर्डिनेशन नंबर। चलो अच्छा, आगे बढ़ो। नाइन में लिखा है in the complex ion this and this the coordination number of iron and cobalt is six, why cobalt is six, why. अब देखो भाई, इसका आंसर आपके पास एकदम सिंपल है। जो हमारे पास ऑक्सलेट आयन है वो बाइडेंटेड है, और बाइडेंटेड होने की वजह से तीन आयन अगर है तो तीन आयन मिलके छह कोऑर्डिनेट कोवलेंट बॉन्ड बनाएगा। एंड इथिलीन डाई एमाइन जो कोबाल्ट के साथ है दैट इज आल्सो बाइडेंटेड, और बाइडेंटेड होने के कारण भी यह तीन है तो दो दो मिलके छह कोऑर्डिनेट कोवलेंट बॉन्ड बनाएगा। तो बिकॉज सीओ ओ फोर मतलब oxalate ion and ethylene diamine, जिसको हम लोग इथेन वन टू डाईएमाइन भी कहते हैं, बाइडेंटेड लिगेंड्स है और तीन तीन लिगेंड्स मौजूद है, तो कुल मिला के छह छह कोऑर्डिनेट कोवलेंट बॉन्ड बन रहा है, इस वजह से इनका कोऑर्डिनेशन नंबर सिक्स है, ठीक है। टेन में लिखा है the oxidation state of Fe in the brown ring complex, ये आपके पास ब्राउन रिंग कॉम्प्लेक्स है, Fe है, H2O है होल फाइव, NO है और साथ में SO4 है। देखो मेन तुमको प्रॉब्लम है ना इसमें, ये NO करता है। NO क्या है? NO है यहाँ नाइट्रोसाइल, और ये नाइट्रोसाइल होता है NO प्लस, ये एक पॉजिटिव लिगेंड है, नाइट्रोसाइल है और ये पॉजिटिव लिगेंड है। अगर ये पॉजिटिव लिगेंड है तो अब इसके बेसिस पे आप ऑक्सीडेशन नंबर निकालिए ना, नाइट्रोसाइल NO प्लस, याद रखना। अब यहाँ पे तुमको यहाँ देखना है आयरन का ऑक्सीडेशन नंबर निकालना। चलो भाई एक्स हो गया, पानी के लिए जीरो इंटू फाइव हो गया, यहाँ पे एनओ के लिए प्लस वन हो गया, सल्फेट के लिए माइनस टू हो गया, and that all equals to zero. तो यहाँ से हम लोग सॉल्व किए तो X is equals to plus one आ रहा है। So plus one oxidation state iron का है यहाँ, so plus one oxidation state iron का यहाँ है। Is this clear? आइए आगे बढ़ते हैं। नाइट्रोसाइल आयन याद रखना पॉजिटिव होता है। In the complex this the oxidation number of chromium, सीधा निकालिए ना, क्रोमियम का ऑक्सीडेशन नंबर थ्री आएगा, एक्स प्लस अमोनिया के लिए जीरो इंटू फोर, क्लोरीन के लिए minus one into two, and that will be equals to plus one, solve करोगे थ्री आ जाएगा, ठीक है, ऑक्सीडेशन नंबर थ्री। आगे है आपके पास question number twelve. Question number twelve लिखा है which of the following compound has same oxidation state of the central metal atom in the cationic and anionic part। देखिए इसके लिए नेसेसरी कंडीशन क्या है ना कि आपको कुछ तो थ्योरेटिकल टर्म्स अच्छे से दिमाग में रहना चाहिए, ठीक है। अब प्लैटिनम में हम आपको कुछ समझाते हैं, उसको जरा गौर कीजिएगा। प्लैटिनम में दो ऑक्सीडेशन स्टेट होता है, एक होता है प्लैटिनम का प्लस टू और एक होता है प्लैटिनम का प्लस फोर। एक होता है प्लैटिनम का प्लस टू और एक होता है प्लैटिनम का प्लस फोर। हम आपको थोड़ा पीछे क्वेश्चन में एक ले चलते हैं, जस्ट अ मिनट। ये देखिए, ये देखिए प्लैटिनम प्लस फोर वाला जो है उसका COORDINATION नंबर सिक्स होता है, और जो हमारा प्लैटिनम का प्लस टू वाला होता है उसका COORDINATION नंबर फोर होता है, ठीक है। तो प्लैटिनम का जो दो तरह का आयंस है आपको क्वेश्चंस में उसको देखना है, क्योंकि यहां हमको ऑप्शन में प्लैटिनम सब दिखाई दे रहा है। गौर करो, देखो यहाँ पे COORDINATION नंबर फोर है तो यहाँ पे प्लैटिनम प्लस टू है और यहाँ पे प्लैटिनम प्लस फोर है। यहाँ भी COORDINATION नंबर सिक्स है तो सिक्स होने के कारण ये प्लस फोर है और ये प्लस टू है, ठीक है। लेकिन सिल्वर जब आप लेते हैं ना तो सिल्वर चाहे कोई भी हो वो हमेशा एजी प्लस होता है, और यहां तो ऐसा है ही नहीं, यहां तो क्वेश्चन ही वैलिड नहीं है। तो आपसे अगर पूछ रहा है कि किस केस में सेंट्रल मेटल आइटम का कैटायनिक और एनायनिक पार्ट में सेम ऑक्सीडेशन नंबर होगा, सेम ऑक्सीडेशन नंबर, तो सेम ऑक्सीडेशन नंबर के लिए आपको ये सी ऑप्शन चेक करना है। प्लैटिनम को याद रखिएगा, प्लस टू वाले का COORDINATION नंबर फोर होता है और प्लस सिक्स वाले का COORDINATION नंबर सिक्स होता है। आप ऑक्सीडेशन नंबर से उसका COORDINATION नंबर बता सकते हैं या COORDINATION नंबर देख के उसका ऑक्सीडेशन नंबर बता सकते हैं। किसका? प्लैटिनम का।
और सिल्वर अगर कहीं भी कॉम्प्लेक्स बना रहा है ना तो ध्यान रखना केवल वो एजी प्लस फॉर्म में ही रहता है, एजी प्लस, ठीक है। तो केटायन और एनायन यहाँ पे सेम ऑक्सीडेशन नंबर में होना चाहिए, सो सिल्वर वाला सिलेक्टेड है, वही सही आंसर है, ध्यान रखना है। ये प्लेटिनम ध्यान रखना, प्लस टू वाला का COORDINATION नंबर फोर होता है और प्लस फोर वाले का COORDINATION नंबर सिक्स होता है। थर्टीन में आपसे बोला गया है if the complex ion is anionic the name of metal ends with the suffix ate for cationic complex ion. कोई नहीं, कोई स्पेशल एंडिंग नहीं होता अगर कोऑर्डिनेशन स्फीयर, देखिए ये नोमेनक्लेचर का पोर्शन है, अगर आपके पास कोऑर्डिनेशन स्फीयर एनायनिक है तो मेटल एटम के नाम के लास्ट में एट लगता है, ferrate, argentate, cuprate, nickelate, like that. लेकिन अगर यही कोऑर्डिनेशन स्फीयर कैटायनिक होगा तो पूछ रहा है क्या मेटल एटम के एंड में कुछ लगता है स्पेशल केस? नो स्पेशल, किसी भी तरह का स्पेशल एंडिंग नहीं होगा, सही है। तो metal is named same as the element, metal is name same as the element, जैसा एलिमेंट में नाम होता है वैसे यहाँ पे मेटल का भी नाम होता है, क्लियर है। फिर यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फोर्टीन लिखा है, which among the following will be named as dibromido bis ethane ethylene diamine chromium three bromide. तो भाई सीधा सीधा जैसे बोल रहा है वैसे बना लो, क्रोमियम बनाओ, ठीक है, डाई ब्रोमिडो है तो बी आर का टू डालो, और इथिलीन डाइएमाइन है बिस है तो ये हम लोगों का दो डाल दो। अब बाहर में भी क्रोमियम ब्रोमाइड भी बोल रहा है तो बाहर में बी आर डालो, और स्ट्रक्चर लिखना हम आपको सिखाए थे कि इस पे पावर मान लीजिए ये एक्स है, सही है, हम लोग को एक्स निकालना होगा तो क्रोमियम का यहाँ पे प्लस थ्री दे दिया, ब्रोमीन का यहाँ माइनस वन इंटू टू दे दिया, इथिलीन डाइएमाइन है ना न्यूट्रल होता है, ठीक है, और ये एक्स निकालना है हम लोग को, एक्स निकालना है ना, that will be equals to x, ये आपका एक्स होगा। ओहो यहाँ एक्स नहीं निकालना है यार, इसके नीचे एक्स लिखना है कि हाँ ये एक्स कितना होगा, तो plus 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 minus one into x and that will be equals to zero. तो ये हो गया three minus two minus x is equals to zero, so x will be equals to one. तो एक्स वन है, इसका मतलब ये है कि मेरे कॉम्प्लेक्स का जो स्ट्रक्चर है वो है सी आर, इथिलीन डाइएमाइन को थोड़ा पहले लिख देते हैं टू बी आर टू और बाहर में एक बी आर. स्ट्रक्चर देख लो, वही आंसर होगा। कौन सा? फोर्टीन का बी, फोर्टीन का बी, बी वाला आंसर।
फोर्टीन का भी गुड। आगे बढ़िए, ये सब याद रखिएगा, ये सब अभी छोटा छोटा क्वेश्चन है, आगे अभी आपका बॉन्डिंग वॉन्डिंग ये सब आना बाकी है, अभी आप देखते चलिए। ये सब अभी हम लोग यूपेक नोमेनक्लेचर पे काम कर रहे हैं। सारा का सारा रूल्स याद करो, कैसे स्ट्रक्चर से नाम लिखते हैं और कैसे नाम से स्ट्रक्चर बनाते हैं, उसी पे बेस्ट है। अब ये देखो, इसमें भी दिख रहा है कि स्ट्रक्चर डिसाइड करना है फिर नाम लिखना है। Ammonia gas does not evolve from complex, ये लाइन जैसे ही बोल दिया डज नॉट इवॉल्व, इसका मतलब चार का चार अमोनिया अंदर है। तो आप डिसाइड हो गए हैं कि हाँ Fe के साथ चार का चार अमोनिया कॉम्प्लेक्स स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर है। अब अगला डिसीजन है कि कितना Cl अंदर है, but it gives white precipitate with aqueous solution of AgNO3। ठीक है भाई, AgNO3 के साथ एक्वा सॉल्यूशन में ये व्हाइट प्रेसिपिटेट बनाता है। आयरन का कोऑर्डिनेशन नंबर होता है सिक्स, ये भी लिखा है, आयरन का कोऑर्डिनेशन नंबर सिक्स है। अब आयरन का कोऑर्डिनेशन नंबर सिक्स है, उसमें चार अमोनिया सेटिस्फाई कर रहा है तो दो क्लोरीन सेटिस्फाई करेगा ना, और एक क्लोरीन बाहर रहेगा। ठीक है, ये इसका स्ट्रक्चर हो गया। अब आप इसको नाम में तब्दील कीजिए। आप यहाँ पे आयरन का ऑक्सीडेशन नंबर निकालिए, देखिए प्लस थ्री आ रहा है। एक्स मानेंगे, अमोनिया का जीरो इंटू फोर करेंगे, क्लोरीन का माइनस वन इंटू टू करेंगे, और फिर से एक क्लोरीन का माइनस वन करेंगे, and that will be equals to zero. तो यहां से आयरन का ऑक्सीडेशन नंबर प्लस थ्री आ रहा है। अब आप नाम लिख दीजिए, नाम क्या बोलिएगा, tetraamine dichloro iron three chloride, tetraamine dichloro iron three chloride, this is the B option, tetra amine dichloro iron three chloride, सही है। आगे next, according to IUPAC nomenclature sodium nitroprusside is named as sodium nitroprusside. ठीक है, देखो सबसे पहले तो आपको इसका फॉर्मूला आना चाहिए, एक मिनट, यही सोडियम नाइट्रोप्रुसाइड आयन, यही है, ठीक है, सोडियम नाइट्रोप्रुसाइड आयन ये रहा। अब आपको इसका नाम लिखना है, जैसे सोडियम यहाँ पे इसका ऑक्सीडेशन नंबर निकालो, देखो यहाँ पे प्लस वन है, ये तुमको माइनस वन इंटू फाइव करके माइनस फाइव आ रहा है और ये प्लस वन होता है तो कुल मिला के मेरे पास थ्री बचता है, माइनस थ्री बचता है तो ये प्लस थ्री। अब यहाँ पे है ये पेंटा साइनो नाइट्रोसिल, बिकॉज ये एनायनिक कॉम्प्लेक्स है तो फेरेट होगा, फेरेट कॉम्प्लेक्स का COORDINATION नंबर थ्री, ठीक है, कॉम्प्लेक्स का COORDINATION नंबर थ्री। तो ये है हमारे पास सोडियम नाइट्रोप्रुसाइड। पहले तो आपको ये पूरा स्ट्रक्चर आना चाहिए, अगर आप इसका स्ट्रक्चर नहीं जानते आप इसको नहीं बना पाइएगा। और उसके बाद फिर इसका नेमिंग लिखना, नेमिंग लिखना हार्ड नहीं है, वो तो कुछ रूल्स के ऊपर है ना, तो जो रूल्स याद करके बैठा है वो लिख रहा है। सबसे पहले क्या करते हैं रूल्स में हम लोग क्या करते हैं, थोड़ा एक रिवीजन कर लो कि जो भी सेंट्रल मेटल एटम है सबसे पहले तो उसका ऑक्सीडेशन नंबर निकालते हैं। अब किसी किसी का क्या है कि ऑक्सीडेशन नंबर निकालना उसके लिए बहुत आसान हो जाता है, क्यों? क्योंकि वो बेसिक्स रूल्स याद करके बैठा है। जैसे ये देख, सोडियम के लिए हम प्लस वन लिखे, आयरन को एक्स मान लिए, फिर हम लोग साइनाइड के लिए माइनस वन इंटू फाइव किए, फिर नाइट्रोसाइल के लिए प्लस वन किए, and that all equals to zero. तो जब हम यहाँ से एक्स सॉल्व कर रहे हैं तो प्लस थ्री आ रहा है, तो ये बता दिया कि हाँ भाई यहाँ आयरन प्लस थ्री स्टेट में मौजूद है, यहाँ आयरन प्लस थ्री स्टेट में मौजूद है। तो आपको एक आइडिया मिल गया कि हाँ चलो ऐसे हम लोगों को चलना है, ठीक है। और उसके बाद फिर जो हुआ आपके सामने कैलकुलेशन, डिस्कशन, ये सब चलते रहेगा, यही सब तरीका है। सिक्सटीन, आगे बढ़िए। नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा है, question number seventeen, write the formula for coordination compound name as tris ethane one two diamine cobalt three sulphate. अब देखो जैसे नाम दिया है, सबसे पहले हमको उसका एक जनरल फॉर्मेट आपके सामने बनाना है। तो हमारे पास कोबाल्ट है और इथिलीन डाइअमाइन का तीन है और साथ में सल्फेट है। हम आपको बोल रहे हैं क्या ना कि हमेशा ध्यान रखिए कि ये ये नंबर आपको निकालना पड़ेगा, ये एक्स कितना आएगा, ठीक है। बाहर वाला जो आयोनाइजेशन स्फीयर में आयन मौजूद है उसका नंबर कितना होगा ये आपको निकालना पड़ता है। तो अभी हम क्वेश्चन के हिसाब से अगर चले तो यहाँ कोबाल्ट का ऑक्सीडेशन नंबर थ्री मेंशन है, तो चलो प्लस थ्री ले लिए। इथिलीन डाइअमाइन का कोई चार्ज नहीं होता, सल्फेट का चार्ज होता है माइनस टू और ऐसा ऐसा एक्स है that will be equals to zero. तो ये हो गया three minus two x is equals to zero, या फिर three is equals to two x बोलो, या फिर यहीं से तुम्हारा एक्स का वैल्यू हो गया थ्री बाई टू। अब आप इसको कैसे लिखेंगे, आप लिखेंगे कोबाल्ट है इथिलीन डाइएमाइन का तीन है और सल्फेट के नीचे लगा हुआ है थ्री बाई टू। अब सल्फेट के नीचे थ्री बाई टू है तो दोनों में आप टू से मल्टीप्लाई कर दीजिए, कोबाल्ट ई एन होल थ्री, यहाँ पे टू आ जाएगा और साथ में बचेगा सल्फेट, उसके नीचे थ्री बच जाएगा। तो आई होप सो ये फर्स्ट वाला ऑप्शन, ए वाला ऑप्शन, ए वाला ऑप्शन दिखा रहा है, ठीक है, ए वाला ऑप्शन इसको अप्रोप्रिएट दिखा रहा है। तो आपको यहाँ पे नाम से स्ट्रक्चर बनाने आना चाहिए। नाम से स्ट्रक्चर बनाने में पहले एक जनरल फॉर्मेट स्ट्रक्चर का ड्रॉ कर लेते हैं और ये नंबर खुद से अज्यूम करते हैं, अपना ध्यान लगाते हैं कि हाँ ये एक्स कैसे निकाल लें। ये एक्स एक बार मिल जाता फिर अपना काम आगे बढ़ाओ, ठीक है। चलो और आगे बढ़ाओ। Write the formula for the coordination compound. फिर से वही बात है, आपको इस नाम से स्ट्रक्चर ड्रॉ करना है। कौन है भाई? सेंट्रल एटम प्लैटिनम है, डाई क्लोरो क्लोरिडो तो दो सी एल है, bis ethane one two diamine मतलब ई एन का होल टू है, और बाहर में नाइट्रेट है, नाइट्रेट एनओ थ्री है, मान लो ये एक्स है, हम लोग को वही एक्स निकालना है, जैसे प्रीवियसली काम किया वैसे यहाँ काम करना है। फिर प्लैटिनम का हम लोग ऑक्सीडेशन नंबर देख रहे हैं फोर है तो प्लस फोर लिए, क्लोरीन का माइनस वन इंटू टू लिए, इथिलीन डाइएमाइन जीरो होता है और ये नाइट्रेट होता है माइनस वन और ऐसा एक्स है। तो यहाँ से जब हम लोग सॉल्व किए तो four minus two minus x is equals to zero या फिर एक्स का वैल्यू टू आ गया। अगर एक्स का वैल्यू टू आ गया तो मेरा स्ट्रक्चर हो गया प्लैटिनम, ठीक है, क्लोरीन ई एन का होल टू और नाइट्रेट का भी होल टू, एनओ थ्री का भी होल टू, सही है, नाइट्रेट का भी होल टू। तो this is A option is there, समझे? तो आपको ये सब चीज बहुत बेसिक बेसिक चीज है और आपको ये समझना है, क्लियर है? फिर से हम दिखाएं, ये दूसरा क्वेश्चन हो गया जहां आपको प्रैक्टिस के लिए दे दिया गया था कि हाँ भाई एक्स निकालना है और उसके बेसिस पे काम करना है। एटीन, आगे बढ़ते हैं। नाइनटीन में लिखा है which of the following pair represents linkage isomerism. अच्छा, लिंकेज आइसोमेरिज्म कौन शो करता है? जो जिसमें एम्बिडेंट लिगेंड हो। एम्बिडेंट लिगेंड्स आप उसको कहते हैं जो कोऑर्डिनेट दोनों तरफ से हो सकता है, which can coordinate from both sides, which can coordinate from both sides. दोनों तरफ से कोऑर्डिनेट हो सकता है, लेकिन कोऑर्डिनेट किसी भी समय होता एक तरफ से। तो आप सब में खोजने का कोशिश करो एम्बिडेंट लिगेंड कहाँ है, ऊपर से नीचे तक, तुमको तुरंत मिल जाएगा ये बी ऑप्शन। इसमें है आपके पास थायोसाइनाइड, ठीक है, एससीएन। एससीएन के पास एबिलिटी होता है कि वो एम्बिडेंट लिगेंड की तरह सर्व करे, ठीक है। थायोसाइनाइड नाइट्रोजन से भी बॉन्ड बना सकता है और आपके सल्फर के साथ भी है ना बॉन्ड का फॉर्मेशन कर सकता है। So it is a thiocyanate. तो लिंकेज आइसोमेरिज्म इसी केस में होगा, एससीएन हो सकता है या एनसीएस भी हो सकता है। एससीएन एक तरफ से बॉन्ड और एनसीएस दूसरी तरफ से बॉन्ड, क्लियर है। तो B option shows linkage isomerism. Linkage isomerism में एम्बिडेंट लिगेंड्स होता है, कभी ए साइड से कोऑर्डिनेट कोवलेंट बॉन्ड बनाता है मेटल के साथ, कभी बी साइड से बनाता है। क्लियर है। आइसोमेरिज्म का सेक्शन आ गया है, ध्यान से देखते चलना। The complex this and this and this and this are the complex of which type of ion. जरा गौर करना, यहाँ पे केटायनिक कोऑर्डिनेशन स्फीयर और एनायनिक कोऑर्डिनेशन स्फीयर में बस मेटल एटम अपना पोजीशन बदला है। तुम दोनों जगह देखो, मेटल एटम अपना पोजीशन बदला है, दोनों कॉम्प्लेक्स हैं। This is an example of coordination isomer. Coordination isomer में ही ऐसा होता है कि जो हमारे पास केटायन है वो भी कॉम्प्लेक्स होता है, जो एनायन है वो भी कॉम्प्लेक्स होता है, और मेटल एटम इसमें अपना पोजीशन आइसोमरिज्म के अंदर इंटरचेंज करता है। केटायन वाला मेटल एनायन में चला जाता है, एनायन वाला मेटल केटायन में चला जाता है। क्लियर है? पोजीशन चेंज करता है, इसको कहते हैं कोऑर्डिनेशन आइसोमेरिज्म। बेस्ट एग्जांपल है आपके पास। और आगे बढ़िए, लिखा है which type of isomerism arises when bidentate ligands are present in complex of formula this. अगर हमारे पास इस तरह का बाइडेंटेड लिगेंड मौजूद है तो वो किस तरह का ऑप्टिक आइसोमेरिज्म अराइज कर सकता है वो देखो। अब आप यहाँ देखिए ना, मान लीजिए मेटल एटम है, यहाँ पे बाइडेंटेड लिगेंड दो है, इसका मतलब इसके अंदर कुल मिला के कोऑर्डिनेशन नंबर सिक्स है, ठीक है। अब अगर मेरा एक्स अगल बगल से आ जाए और फिर मेरा एल एल एक साइड से आ जाए, तो क्या आप इसको सीस आइसोमेरिज्म कहेंगे? क्योंकि मेरा एक्स दोनों अगल बगल से है और फिर मेरा दोनों एल अगल बगल से है। और उसी में अगर मेरा एक्स अपोजिट साइड से आ जाए, कहने का मतलब एक्स ऊपर है और एक्स नीचे है, तो मेरा एल एल भी अपोजिट साइड से आपको दिखाई देगा, तो क्या आप इसको ट्रांस आइसोमर कहेंगे? मतलब इस केस में, इस केस में अगर गौर करो तो तुम्हारा जीआई तो जरूर शो हो सकता है। अगर दोनों एक्स अगल बगल में है तो उसको सीस कह दो, अगर दोनों एक्स अगल बगल में है तो उसको सीस कह दो, और अगर दोनों एक्स अपोजिट में है तो उसको ट्रांस कह दो। सही है, एकदम श्योर। लेकिन हमको एक चीज और भी आपको हमको बताना है कि इसका जो सीस आइसोमर है ना, इसका जो सीस आइसोमर है, हम ट्रांस का बात नहीं करें, सीस का बात करें, इसका जो सीस आइसोमर है ना वो can shows optical isomerism also.
लेकिन केवल सीस वाला। और केवल क्यों सीस वाला, तो ये आप लोग को अच्छे तरीके से है ना डिस्कशन के दौरान बताया गया है कि सीस वाले का अगर आप मिरर इमेज बनाइएगा ना तो वो नॉन सुपर इम्पोजेबल मिरर इमेज बनता है। सीस वाले का अगर आप मिरर इमेज बनाइएगा तो वो नॉन सुपर इम्पोजेबल होता है, उठा के रखने से सुपर इम्पोज नहीं करता। लेकिन ट्रांस वाले का अगर बनाइएगा ना तो वो सुपर इम्पोज कर जाता है। ठीक है, तो जो सीस आइसोमर बना है वो आगे ऑप्टिकल आइसोमर भी शो करता है, लेकिन यहाँ पे हमको एक ही ऑप्शन टिक करना है, तो अच्छा होगा कि हम केवल है ना ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म के बारे में सोचें, ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म के बारे में सोचें। ठीक है, सीस और ट्रांस आपके पास है। The existence of two different colored complex with the composition this, देखिए मॉलिक्यूल तो यही है, लेकिन बोल रहा है कि दो अलग अलग तरह का कलर्ड कॉम्प्लेक्स बनाता। आखिर ऐसा क्यों? क्योंकि इस कोबाल्ट फॉर्मेट को समझने का कोशिश करें, N H three whole four and C L two और ये है प्लस। इसका जो फॉर्मेट आप देख पा रहे हो ना, this can form cis and trans isomer on the basis of chlorine. आप क्लोरीन को देख के इसमें सीस और ट्रांस आइसोमर बना सकते हैं। आपका कोबाल्ट रहा, COORDINATION नंबर सिक्स है, COORDINATION नंबर अगर सिक्स है, अगर मेरा क्लोरीन अगल बगल से आ गया, बाकी हर जगह से NH3 है, केवल क्लोरीन देख के आप आंसर निकाल सकते हैं। NH3 अगर बाकी जगह से है तो ये मेरा सीस आइसोमर बनेगा। और हाँ, और इसको लिखने का तरीका पता है क्या है, जब भी कोई आयन रहे ना तो जरूर उसका चार्ज दिखा दिया करो, क्लियर है। और इसी तरह से अगर आप कोबाल्ट बनाते हैं और इसके स्ट्रक्चरल अरेंजमेंट में कुछ ऐसा करें कि आपका क्लोरीन अपोजिट से रहे, यहाँ पे क्लोरीन को देख के आप डिसाइड करेंगे कि सीस बन रहा है कि ट्रांस, क्योंकि अमोनिया देख के कोई फायदा नहीं है, अमोनिया तो चार है, तो आप क्लोरीन देखिए, क्लोरीन, तो ये आपका बन गया ट्रांस। तो बिकॉज ठीक है मॉलिक्यूलर फॉर्मूला एक है, लेकिन सीस एक अलग मॉलिक्यूल है, ट्रांस एक अलग मॉलिक्यूल है, इसलिए इसका दो दो तरह का कलर्ड कॉम्प्लेक्स बनता है। सीस आइसोमर एक तरह का कलर दिखाएगा तो ट्रांस आइसोमर उसका दूसरा कलर का दिखाएगा, भले फॉर्मूला दोनों का सेम है, लेकिन ये दो अलग अलग आइसोमेरिक फॉर्म में एग्जिस्ट करता है, इस वजह से उनका जो एग्जिस्टेंस है वो दो अलग अलग कलर में होता है। Geometrical isomerism, geometrical isomerism, clear है? चलो आगे बढ़ो, एकदम अच्छे से समझते जाइएगा, ठीक है। एक बार जो क्वेश्चन हम आपके सामने रख रहे हैं ना, अगर आपको इतना समय पे याद है तो नहीं छूटेगा क्वेश्चन, हम आपको बोल रहे हैं ना, लेकिन बस यही है कि मान लीजिए आपके सामने सत्तर अस्सी क्वेश्चन होगा, सत्तर पचहत्तर क्वेश्चन है, ठीक है, तो इतने क्वेश्चंस का कंसेप्ट आपके दिमाग में रहना चाहिए। और इसका एक सिंपल तरीका हम हर तरह के वीडियो लेक्चर में आपके सामने बोल रहे हैं।
बहुत ज्यादा क्वेश्चन ना बनाए सीखने के लिए, प्रैक्टिस के लिए बनाए वो एक अलग चीज है। सीखने के लिए कुछ बेसिक्स क्वेश्चन पकड़िए और उसको बहुत अच्छे तरीके से समझिए। जैसे आपके मान लीजिए सपोज पचहत्तर क्वेश्चन है, सीखने के लिए पचहत्तर क्वेश्चन को पकड़िए, बार बार इसको देखिए, बार बार समझिए, और जब आप सीख जाएं चीज तब आपको सौ, दो सौ, पांच सौ, सात सौ जितना क्वेश्चन बनाना है, जो बुक उठा के बनाना बनाइए। सीखा हर बुक पे नहीं जाया जाता है, हर बुक पे है ना क्वेश्चन का प्रैक्टिस किया जाता है, सीखा जाता है कुछ मूलभूत क्वेश्चंस पे। अब आप रोड पे चलते हैं, बहुत आदमी आपके साथ मिलता है, बहुत आदमी आपके साथ मिलता है, आप हर किसी से चीज सीखते थोड़ी ना चलते हैं। आप सीखते तो हैं कुछ घर में कुछ इंपॉर्टेंट फैमिली मेंबर से, कुछ अपने कुछ अपने मेंटर से, कुछ अपने दीदी भैया से सीखते हैं आप, कुछ सिलेक्टेड आदमी से। और जो आप सीखते हैं लाइफ में उसी को जहां भी जो आदमी मिलता है उसके साथ इंप्लीमेंट करने का कोशिश करते हैं। सही है? तो सीखने वाला क्वेश्चन का सेट आपके सामने दिखाया जा रहा है, इससे सीखिए, हर क्वेश्चन से मत सीखिए, इससे सीख के फिर दूसरे क्वेश्चन पे लगाइए। ठीक है? आप लोग क्या करते हैं ना कि हर क्वेश्चन ही उठा के है ना इसको बना ली, उसको बना ली, उसको बनाने से क्या होगा? रोड पे चलते हुए जितना आदमी से मिलेगा सबे से कुछ ना कुछ तुम सीख लेगा क्या? ऐसा नहीं होता। ठीक है? सीखने के लिए आपको कुछ बेसिक्स आना चाहिए। आ, मम्मी से कुछ सीखते हैं, पापा से कुछ सीखते हैं, भैया से कुछ सीखते हैं। इस तरीके से तुम्हारे अंदर एक कैरेक्टर डेवलप होता है। फिर जाके आप है ना बाहर वाले वर्ल्ड में उसको लगाते हैं, कहीं सही होता कहीं गलत होता है। ठीक है, चलो सीखने के लिए इन क्वेश्चंस को रखो। हर क्वेश्चन को अच्छे से देख देख के एक एक लाइन एक एक लाइन सीखना है। कुछ मन में क्वेश्चन आए तो उसका भी समाधान खोजना है। अगर मान लो हम नहीं बोल पाए हैं वैसा चीज, तो उसका समाधान भी आपको खोजना है, उसको छोड़ना नहीं है। सीखने के लिए क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है the type of isomerism shown by the complex. अब देखिए ये सीखना, इतना देर सीखते सीखते क्या अभी तक यहां नहीं पहुंचे कि ये जीआई शो करेगा, ये ईएन जो है वो एलएल के जगह पे है और बाकी ये सीएल है, जीआई शो करेगा। ठीक है, ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म। हाँ, अब आइए complex that can facial and meridional. याद रखना फेशियल और मेरिडोनियल हमेशा सेंट्रल मेटल एटम के साथ इस फॉर्म में होता है। याद करो, आपको पढ़ाया गया है। सेंट्रल मेटल एटम के साथ अगर दो यूनिडेंटेड लिगेंड हो और दोनों में ही यूनिडेंटेड लिगेंड्स का नंबर तीन तीन हो, तो अगर तीनों एक तरह का लिगेंड ऑक्टाहेड्रल के एक फेस पे आएगा तो उसको हम लोग फेशियल कहते हैं, और अगर ऑक्टाहेड्रल के अपोजिट अपोजिट फेस मेरिडियन पे आएगा तो उसको हम लोग मेरिडोनियल कहते हैं। देखिए ना, आप यहां समझिए, ये हमारे पास सेंट्रल मेटल एटम है। अब इसका छह कोऑर्डिनेशन नंबर दिखाने के लिए हम एक स्क्वायर प्लेनर ज्योमेट्री ले लिए, एक बॉन्ड ऊपर एक बॉन्ड नीचे दिखा दिए। मान लीजिए जैसे हमारे पास ए यहाँ है, ए यहाँ है, ए यहाँ है, तो अपने आप बाकी तीन जगह पे बी आएगा। आप अगर तीनों ए को, आप अगर तीनों ए को एक दूसरे के साथ मिला दें तो आपको दिखेगा कि ये इस ऑक्टाहेड्रॉन के एक फेस पे आ रहा है। और बी बी को अगर आप मिला दें तो आप खुद चेक कर पाएंगे कि हाँ ये ऑक्टाहेड्रॉन के अपोजिट फेस पे आ रहा है। इसको हम लोग कहते हैं फेशियल। लेकिन अगर हम स्ट्रक्चर कुछ इस तरह से बनाएं, फुल टाइम दीजिए, एकदम एक एक लाइन को दिमाग में बैठने दीजिए। एम है, ये ए है, ये चार बॉन्ड है जो प्लेन में है, एक प्लेन के ऊपर है, एक प्लेन के नीचे। अब आप ए को इस तरह से लिखें और बी को इस तरह से लिखें कि अगर आप तीन ए को मिला दें या तीन बी को मिला दें तो आपके सामने एक ऐसा प्लेन तैयार हो जाएगा जो एग्जैक्टली मेरे मॉलिक्यूल को बीच से कट कर रहा है, एक मेरिडियन की तरह काम कर रहा है, meridian. Then it is called mer isomer या मेरिडोनियल आइसोमर, समझे? और ये आप देख पा रहे हैं एकदम स्ट्रेट फॉरवर्ड JEE Mains का क्वेश्चन है, स्ट्रेट फॉरवर्ड आपके सामने क्वेश्चन दे दिया गया। तो बस अब इसके बाद इस तरह का क्वेश्चन कहीं भी मिले तो उसको हैंडल करना यार, फेशियल, मैरिडोनियल, ठीक है, ऐसा आगे बढ़ो। The complex platinum, pyridinium, NH3, bromine, chlorine will have how many geometrical isomers? Interesting question है। इस केस में तीन आंसर होता है और वो एकदम आपको याद होना चाहिए। कैसे? सबसे पहले आपको इसका स्क्वायर ज्योमेट्री बना लेना है। स्क्वायर, यह आपका प्लैटिनम है सेंट्रल एटम, एक जगह पायरिडीन है, एक जगह NH3 है, एक जगह आपका ब्रोमीन है और एक जगह क्लोरीन है, करेक्ट है? अब इसके अलग-अलग तरह के आइसोमर्स को बनाने का तरीका यह है कि किसी एक को अपने जगह पे फिक्स रखो और बाकी सबके पोजीशन को इंटरचेंज करो।
तो आप जब इसका अगला आइसोमर बनाएंगे, आप जब इसका अगला आइसोमर बनाएंगे तो उसमें पायरिडीन आपको वहीं दिखेगा जहां प्रीवियस स्ट्रक्चर में है, प्लैटिनम बीच में, पायरिडीन यहां, ठीक है। अब Cl चला गया है इस साइड पर, NH3 आ गया है ये राइट हैंड साइड नीचे, और ब्रोमीन आ गया है यहां। फिर से आपका काम वही होगा कि पायरिडीन को अपने जगह पे ही छोड़ दीजिए और ब्रोमीन को भेजिए यहां, क्लोरीन को यहां और अमोनिया को यहां। फिर आपको मिलेगा एक तीसरा स्ट्रक्चर। ये तीनों आपस में आइसोमर है and they are GI geometrical isomers. तो आपको बीच में प्लैटिनम मिलेगा और पेरिडीनियम वही मिलेगा जहां पहले था। अब ब्रोमीन आपको यहां मिलेगा, क्लोरीन आपको यहां मिलेगा और अमोनिया यहां। ये तीन आइसोमर्स बनता है। अब इसके बाद भी अगर आप कोई चेंज करेंगे तो वो सेम ही मॉलिक्यूल होगा, भले आपको दिखेगा कुछ और, ठीक है। तो इसमें दो सीस है और प्लस एक ट्रांस है, तो कुल मिला के आपके पास तीन आइसोमर बनता है, तीन आइसोमर बनता है, ठीक है, तीन आइसोमर बनता है। अब अगर आप इसमें सीस और ट्रांस को भी पता करना चाहें ना, तो उसके लिए आपको प्रायोरिटी ऑर्डर याद रखना होगा। प्रायोरिटी ऑर्डर हम आपको बता रहे हैं। प्रायोरिटी ऑर्डर में ये होता है ना कि देखा जाता है कि मेटल एटम के साथ जो बॉन्डेड एटम है उसका मोलर मास कितना है। अगर आप ध्यान से देखेंगे तो ब्रोमीन का मोलर मास सबसे ज्यादा है, वन है, उसके बाद क्लोरीन है, उसके बाद अमोनिया का नाइट्रोजन है और पायरिडीन का कार्बन सबसे लास्ट में है, चौथे नंबर पे। आप जब पोजीशन चेंज किए हैं, अभी देखिए वन टू अगल बगल में है, थ्री फोर अगल बगल में है, तो इसको अगर आप नाम देंगे तो सी सही है। अब देखिए ब्रोमीन आ गया यहां, क्लोरीन है यहां उल्टा, थ्री यहां है, फोर यहां। अब आपको अगल बगल में कंसेक्यूटिव जो नंबर्स है वो नहीं दिखेगा, तो ये आपका ट्रांस है। वन और टू अपोजिट में है, थ्री और फोर अपोजिट में है। और अगर आप उसके बाद के स्ट्रक्चर में जाएंगे, ये वीडियो रुक जा रहा है बीच में, अगर आप उसके बाद वाले स्ट्रक्चर में जाएंगे, अगर आप उसके बाद वाले स्ट्रक्चर में जाएंगे, जस्ट अ मिनट, अगर आप उसके बाद वाले स्ट्रक्चर में जाएंगे तो देखिए फिर से वन आपको ब्रोमीन का यहां दिखेगा, क्लोरीन फिर बगल में दिखेगा और फिर थ्री और फोर आपको बगल में दिखेगा, तो ये फिर से बन गया सीस।
तो बहुत कुछ है इस तरह के मॉलिक्यूल में। अब मॉलिक्यूल कैसा है, तो मेटल एटम है, ए है, बी है, सी है, डी है। कहने का मतलब चारों लिगेंड अलग है। अगर चारों लिगेंड अलग अलग है तो आपको इस तरीके से सोचना, आराम से समय दीजिए, हर चीज को समझिए।